NMC ने मांगी राजियों से राय, MBBS, कोर्स में स्टेट कोटे की काउंसिलिंग अब होगी दिल्ली से. National Medical Commission NMC अब MBBS, कोर्स की स्टेट कोटे की सीटों में एड्मिशन की काउंसिलिंग खुद करना चाहता है. NMC ने सभी राजियों को पत्र लिख कर इस पर राय मांगी है. अभी कुछ राजियों ने मिश्रित राय दी है, जिसमें किसी ने सही तो किसी गलत ठहराया है. चत्तीस गर्ड की ओर से अभी NMC को अभिमत नहीं भेजा गया है. हाला कि उच्चादिकारी दिल्ली से काउंसिलिंग की पक्ष में दिख रहे हैं. वर्तमान में NMC की काउंसिलिंग कमेटी केवल आल इंडिया कोटे की काउंसिलिंग कराती है. प्रदेश में 10 सरकारी समेट 13 मेडिकल कॉलेज है. इन कॉलेजों में MBBS की कुल 2020 सीटे है. वहीं 6 सरकारी वद 2 निजी कॉलेजों में PG की 373 सीटे है. सरकारी मेडिकल कॉलेजों में स्टेट कोटे यानी 82 फीसदी सीटों वपीजी में 50 फीसदी सीटों की काउंसिलिंग DME कार्याले करवाती है. वहीं NMCM BBS की 15 फीसदी वपीजी की 50 फीसदी आल इंडिया कोटे की काउंसिलिंग करवाती है. ये काउंसिलिंग दिल्ली से होती है. नए प्रस्ताव में स्टेट समेट आल इंडिया की सीटों की काउंसिलिंग दिल्ली से होगी. निजी कॉलेजों में मैनेजमेंट वर इनराई कोटे की काउंसिलिंग भी DME कार्याले करवाती है ये काउंसिलिंग भी दिल्ली से हो सकती है कुछ जानकारों का कहना है कि योजना तो अच्छी है लेकिन बड़ी काउंसिलिंग होने पर गलती की आशन का बढ़ जाएगी हाला कि अभी तकाल इंडिया कोटे की काउंसिलिंग में कोई बड़ी गलती सामने नहीं आएगी चग में मेडिकल सीटे इस तरह 2020 कुल सीटे MBBS की निजी में 450 10 सरकारी वटीन निजी मेडिकल कॉलेज प्रदेश में 373 कुल सीटे PG की इनमें निजी में 104 नया सेशन समय पर होगा शुरू समय भी बचेगा मेडिकल एक्सपर्ट का कहना है कि दिल्ली से काउंसिलिंग शुरू होने पर समय बचेगा और नया सेशन भी समय पर शुरू होगा श्री बालाजी मेडिकल कॉलेज के चेयर्में डॉक्टर डेवेंद्र नायक वर हिमेटोलजिस्ट डॉक्टर विकास गोल का कहना है कि एक ही जगह से काउंसिलिंग होने से चात्रों का समय बचेगा काउंसिलिंग जो लंबी चलती है इसमें कमी आने की संभावना है ऐसे में एनेमसी की नई योजना चात्रों के हित में कही जा सकती है अभी स्टेट से काउंसिलिंग होने से बड़े डॉक्टरों की टीम इसमें ओलजी रहती है फीस भी समान होने की दिशा में पहल दिल्ली से मेडिकल काउंसिलिंग को कुछ जानकार फीस से भी जोडते हैं अभी विभिन राजियों में MBBS वपीजी की फीस अलग-अलग है चत्तिसगर के निजी कॉलेजों में MBBS की फीस देश में सबसे कम है जानकारों का कहना है कि काउंसिलिंग दिल्ली से होने पर फीस के बारे में विचार किया जा सकता है हाला कि NMC ने अभी पूरे देश में समान फीस की कोई बात नहीं की है महराश्ट्रा के कई कॉलेजों में MBBS की फीस एक करोड से उपर है जबकि चत्तिसगर में सारे चार साल कोर्स की फीस 36 लाग के आसपास है अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें ताकि महत्वपूर्ण अपदेश आप तक पहुंच सके धन्यवाद